प्रधान मंत्री नरेंद मोदी का जलवा और करिश्मा देश के लोगों पर जादू की तरह चाया हुआ है। प्रधान मंत्री से मिलने वालों की लिस्ट समय और अवधिस सब कुछ पहले से तै रहती है। इसरे मंगल केवट की पियम मोदी से मुलाकात हो पाएगी इसमें शक है। मंगल केवट पियम मोदी से अलग-अलग मौकव पर दो बार मिल चुके हैं। यह हमारा नाम मंगल केवट है, मैं कासी का मजदूर हूँ। मंगल यह आज कहा है। आज आए हैं शिगरा मानी प्रधान मंत्री जी आ रहा है हमारे बनारस में। तो प्रियास है कि यहां मिला जाए। अगर यहां आज मुलाकात नहीं होती तो आज घर से ठान कर निकले हैं। तो फिर दिली जाएंगे। अपने सगडी से। चलकर सहगडी से चलाकर कितनी बार प्रधान मंत्री जी से मिल्कः से दो बार मिल चुके हैं। और एक बार और दीवन में तमन्हा है कि एक बार मिलने के बाद अगर उनको भगवानमानता हूं तो आज मिलना होगा। हम बहुत परिसान है पियम मोधी से उनकी एक मुलाकात वारांसी में ही तब हुई थी जब केवट ने अपनी बेटी की शादी का नियोताब पियम को भेजा था जिसके बाद केवट को मिलने के लिए बुलाया गया था पियम ने केवट की बेटी की शादी की शुप कामनाएं भी दी थी सरकार इसकुल के बच्चों की प्रतिभाद एक पियम मोधी अचम्भित हो गये थे वोले इनके टीचर से भी मिलना चाहूंगा केवट ने आगे कहा कि दो बार पियम मोधी मिल चुके हैं एक बार और जीवन में तमन्ना है कि पियम मोधी से मिलने के बाद उनके शरीर से आत्मा निकले एक बार वो सिर्फ प्रधान मंतरी मोधी से मिलना चाहते हैं केवर्ट ने खाए को पियम मोधी को भगवान मानते हैं इसलिए मोधी को आज मिलना होगा जब पत्रकारों ने मंगल केवर्ट से पूछा कि अगर मुलाकात होई तो क्या कहेंगे क्या मागेंगे तो हाथ जोड़कर मंगल ने जबाब दिया हम बहुत परिशान हैं अलाकि पियम मोधी से मंगल केवर्ट की मुलाकात हो पाए गया नहीं इस बारे में भी कोई जानकारी नहीं है लेकिन उन्होंने दावा किया कि अगर उनकी मुलाकात बनारस में नहीं हुई तो दिल्ली जाकर प्रधान मंत्री मोधी से मुलाकात जरूर करेंगे यहाँ पर देखने लाइग बात यह होगी कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी का स्टेडियूल बहुत बिजी है इस बिजी स्टेडियूल में प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी क्या मंगल केवर्ट से मिलने के लिए समय निकाल पाते हैं अपने आप में बड़ा सवाल है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें